नवस्कार रब बेखरे न्यूज वोल इंडिया मैं हूँ आपके साथ प्रद्यूम निश शर्मा सरकार 9.370 को खत्म करने के साथ जमू कश्मीर को दो केंदर शाषित प्रदेशों जमू कश्मीर और लदाक में बाट दिया था सरकार का कहना था कि राज में विकास और वहां अमन बाहली के लिए ऐसा किया गया है सरकार के फैसले के पहले ही विपक्ष के कई बड़े निता हिरासत में ले लिए गए थे और उन्हें कई महीनों तक बाहर जाने की आज़ादी नहीं दी गई थी इसी किसाथ जमू कश्मीर में इंटरनेट स्पीड को सीमित कर दिया गया था प्रदेश में आज भी मोबाल इंटरनेट पर 4G स्पीड उपलब्द नहीं है जमू कश्मीर के लोगों को अपने जरूरी काम काज टूजी स्पीड के सारे ही करने पड़ते हैं फिर चाहे स्कूल की सिक्षा हो प्रवेस परिक्षा की तैयारी या मेडिकल से जूड़ी इमरजेंसी गरह मंतराले ने दावा किया था कि एनुचे 370 हटाए जाने के बाद जमू कश्मीर में आतंकी वारदात में भारी कमी आई है मंतराले के आगड़ों के मुताबिक 370 हटने के बाद जमू कश्मीर में आतंकी घटनाय कम हुई है 2019 के मुकाबले 2020 में आतंकी घटनाओं में 63.9% की कमी देखी गई है यह आकड़ा पिशले साल 15 नमबर का है वही मंतराले के मुताबिक विशेश रक्षबलों के जवानों के मारे जाने में भी 29.1% की कमी आई है 2019 की तुल्ला में 15 नमबर 2020 तक आम नागरिकों के हतात होने के मामले में 14.28% की कमी आई है वहीं ग्रह मंतराले के आकड़ों के माने तो जनवरी से लेकर जुलाई 2019 में 116 आतंकी मारे गए है वहीं साल 2020 में इस अब्दी में 136 आतंकी मारे गए है ग्रिनेड हमले की बात की जाए तो साल 2019 में 51 हुए है और 2020 में 21 हुए है रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि विछले एक साल के दोरान युवाओं का आतंकी गुटों में शामिल होना मैत्पून धंग से कम हुआ है फरजी एंकाउंटर पर सवाल द्रह मंतराले का दावा है कि 2019 के मुकाबले 2020 में आतंकी गटनाय कम हुई है लेकिन कश्मीर में दो एंकाउंटर सवालों के गेरे में है शुपियों में कठित एंकाउंटर में शामिल होने के आरोप में सेना के एक कप्तान समय तीन लोगों के खिलाफ कोट में चारशीट दायर की जा रही है मामला 18 जुलाई 2020 का है जहां अमशीपुर मुद्बेड में तीन मजदूरों की एंकाउंटर में मौत होई थी परिवार ने उन्हें बेकसूर बताया था और कहा था कि वो मजदूर है सेना ने भी माना था कि आरूपियों ने अपनी शक्तियों का गल्द इस्तमाल किया था वहीं दूसरी ओर 29 सिटीस दिसंबर 2020 को हुई एक मुद्बेड संधे में है श्रीनगर में हुई इस मुद्बेड में तीन युवक मारे गए थे परिवार की सदस्यों का दावा है कि मारे गए युवक आतंगवादी नहीं थे जो युवक कटित एंकाउंटर में मारे गए हैं उनकी उम्र 16 से लेकर 24 वर्ष के बीच थी पुलिस निस एंकाउंटर पर दावा किया था कि मारे गए तीनों आतंगवादी थे तो वहीं परिवार उन्हें बेकसूर बता रहा है पेशल रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही हमारी आपको ये रिपोर्ट कैसी लेगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें नमस्कार